Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और Electron js की इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं Child Window की। सो Child Window सबसे पहले होती क्या है, देखो जैसे कि आप ब्राउजर के अंदर यहाँ से एक और विंडो ओपन कर सकते हो इस तरीके से, राइट। सो वहाँ पे आप एक सॉफ्टवेयर के अंदर भी सेम तरीके से एक और विंडो ओपन कर सकते हो, तो उसको हम Child Window कह देते हैं। अब Child Window के साथ हम कहाँ कहाँ से देखने वाले हैं, सबसे पहले Main Process से Child Window कैसे ओपन करते हैं हम आपको वो बताऊँगा। फिर हम एक नया पेज बनाएंगे और उसको ओपन करेंगे हम बेसिकली एक नॉर्मल पेज के जैसे, राइट। जैसे कि रिडायरेक्शन होता है हमारा, यहाँ पे यूआरएल चेंज हो जाता है, इसके अंदर यूआरएल तो चेंज नहीं होगा बट आपको पता चल जाएगा कि एक नया पेज ओपन हुआ है। और फिर बाद में एक Child Window ओपन करूँगा Render Process से, राइट। सो ये तीन चार पॉइंट्स हैं इस वीडियो के। और Child Window एक्चुअली एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत बार इंटरव्यूज़ के अंदर भी पूछ लिया जाता है। अगर आप Electron js का इंटरव्यू देते हो तो मैंने भी एक दो बार पूछा है, राइट। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं Main Window के साथ में इसको कैसे ओपन कर सकते हैं, राइट। सो जैसे कि हमारे एक विंडो नाम से हमने एक न्यू विंडो का एक ऑब्जेक्ट ले रखा है, इसी तरीके से मैं एक चाइल्ड लूँगा। यहाँ पे एक मैं कॉन्स्ट ले सकता हूँ बेसिकली, राइट, या फिर आप लेट भी ले लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके अंदर, आप कुछ भी ले सकते हो, लेट वोर कॉन्स्ट जो भी आपको ठीक लगे। उसका नाम मैं नाम रखता हूँ चाइल्ड, और वो बेसिकली होगा एक न्यू Browser Window, राइट। और जब Browser Window ओपन करते हो और वो चाइल्ड होगी तो उसको आप उसको एक पेरेंट विंडो डिफाइन कर दो उसकी, उसका मतलब अपने आप ही Child Window बन जाएगी। तो पेरेंट विंडो कौन सी होगी इसकी, जो हमने यहाँ पे विंडो डिफाइन कर रखी है, जो इसकी Child Window हो जाएगी, राइट। अब आप चाहो तो जिस तरीके से आपने यहाँ पे पेरेंट विंडो के अंदर में कुछ पेज लोड करवाया है, इसी तरीके से आप Child Window के अंदर भी कुछ लोड करवा सकते हो, राइट। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ चाइल्ड, परफेक्ट। और अब यहाँ पे जस्ट आपको एक चीज़ करनी है छोटी सी, चाइल्ड डॉट शो, और इसके साथ ही आपका पेज ओपन हो जाएगा, राइट। सो मैं आपको एक Link के ऊपर क्लिक करने के ऊपर कैसे ओपन कर सकते हैं वो भी दिखाऊंगा, बट पहले आप ये देख लीजिए। सो इसको मैं स्टॉप करता हूँ सबसे पहले इस प्रोसेस को, और बाद में इसको स्टार्ट करता हूँ। सो अभी आप देखिए आपके पास यहाँ पे दो विंडोज़ ओपन हो चुकी हैं इस तरीके से, राइट। ये आपकी Child Window है और जो बैकग्राउंड के अंदर है ये आपकी Main Window है, राइट। और जो Child Window की देखो ये रिसाइजेबल है अभी के लिए, इसको हम रिसाइजेबल नहीं कर सकते, इसके अंदर मिनिमाइज करने का ऑप्शन ही नहीं है हमारे पास। और यहाँ पे देख सकते हो Main Window के, के अंदर हमारे पास रिसाइज करने का भी ऑप्शन होता है। सो, अभी के लिए ये हमने देखा कि Main Process से हम कैसे ओपन कर सकते हैं। अभी मैं Main Process से हटा देता हूँ इसको, और आ, हम देखते हैं अभी कि हम एक नया पेज कैसे बना सकते हैं और उसको कैसे ओपन कर सकते हैं। सो, मैं यहाँ पे एक नया पेज बनाऊंगा। लेट्स से मेरे पेज का नाम है child dot H T M L, right. और यहाँ मैं बेसिकली एच टी एम एल लिखता हूँ, छोटा सा पेज बना लेता हूँ यहाँ पे। उसके अंदर मैं लिखता हूँ यहाँ पे Child Window, राइट। और जब मैं Child Window बनाता हूँ तो अब मैं चाहता हूँ कि इसके ऊपर एक यहाँ पे कुछ Link वगैरह हो जिसके ऊपर वो ओपन हो जाए। सो, मैं यहाँ पे एक एंकर टैग बनाऊंगा और इसके अंदर मैं बेसिकली सिंपली यहाँ पे ऐड करूँगा child dot H T M L, और यहाँ पे लिखूंगा मैं गो टू चाइल्ड पेज। आप इसे कुछ और नाम भी रख सकते हो, जैसे कि अबाउट, कॉन्टैक्ट, सेटिंग, लॉगिन वगैरह, जो भी आपको ठीक लगे इसी तरीके से बनेगा वो भी। सो, जैसे आपने यहाँ पे रखा और अब आप इसको जस्ट रिस्टार्ट करोगे तो आपको यहाँ पे एक Link दिखे। अब मैं जैसे इस पर क्लिक करता हूँ तो इस Child Window के ऊपर भी चला गया है, राइट। और यहाँ पे इसका टाइटल भी देख सकते हो आप, चेंज हो गया है। अब लेट से कि आप नहीं चाहते कि ये रीडायरेक्ट हो, आप एक नया पेज ओपन करना चाहते हो, तो बिल्कुल सेम होता है जैसे कि एच टी एम एल के अंदर होता है, इसका टारगेट ब्लैंक कर दो आप, right. So just select here target और इसके अंदर लिख देंगे ब्लैंक, राइट। और अब हम फिर से एक बार ट्राई करते हैं और ये विंडो को मैं जब अब क्लिक करता हूँ तो आप देखिए यहाँ पे Child Window अलग से ओपन हो गई है, राइट। तो इस तरीके से आप Main Process से भी ओपन कर सकते हो और Child Process से भी, यानी कि Render Process होता है उससे एक क्लिक इवेंट के ऊपर भी एक विंडो को ओपन कर सकते हो। ज़्यादा मुश्किल नहीं है, कुछ भी नहीं है। जैसे कि हम नॉर्मल एच टी एम एल के अंदर पेजेस देते हैं वो हमने देखा है। आने वाली विंडो के अंदर मैं आपको बताऊंगा मॉडल कैसे बना सकते हैं, बूटस्ट्रैप वगैरह, जेक्वेरी वगैरह कैसे ऐड कर सकते हैं, सारी चीज़ें देखने वाले हैं। So thanks for watching this video. Channel को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। Bye bye, take care.